Hi friends, NBT Life में मैं तनफरीत आप सभी का स्वागत करती हूँ आज के इस exercise विडियो में हम बात करने वाले हैं ये जो shoulders से जो peak का area होता है और उसके beach का जो area होता है जहां backbone होती है तो backbone के जो आसपास की muscles होती है उस पर हमें कई बार दर्द उठ जाता है अचानक से क्योंकि हम बहुत जादा एक ही posture में बैठ जाते हैं या फिर हम बहुत जादा एक ही जगा बैठ कर काम करने लगते हैं या फिर बहुत भारी समान उठा लेते हैं तो आज के exercise उस पर होगी तो सबसे पहले आपको क्या करना है आपको अपने right hand को और left hand को नीचे से right hand को उपर से दोनों को इस तरीके से पीछे ले जाकर के उसे touch करना है आप दोस्तों जब ऐसा आप alternatively करेंगे याने कि एक बार right hand उपर और left hand उपर तो आपको समझ में आएगा कि कौन सा हाथ आपका touch नहीं हो रहा है याने कि अगर आपका right hand और left hand जब आप उपर से ले जा रहे हैं right hand को वो touch हो रहा है मतलब आपके right वाला जो part है वो right वाला area है आपके उसमें दर्द बहुत जादा नहीं है लेकिन अगर आप left वाला hand उपर से ले जाते हैं और right वाले hand को नीचे से पकड़ने की कोशिश करते हैं अगर वो touch नहीं होता है जैसा कि आपने देखा मेरा touch नहीं होता है याने कि मुझे जो है वो left side जादा पेन रहता है तो याने कि आपको उस side जादा पेन होगा जब आप regularly ऐसा करेंगे तो एक तो आपकी body used to हो जाएगी इस चीज के लिए और आप आसानी से जो है अपनी body को stretch कर पाएंगे अप दूसरी exercise जो है उसके लिए आपको क्या करना है आपको wall का सहरा लेना है आप wall पर अपने हातों को इस तरीके से रखें और अपने body को आपको upper body को twist करना है एक बार right एक बार left ऐसा आप पहले धीरे धीरे शुरू करें जैसे ही आप दिन बार दिन इस चीज को continue करते जा हैं इससे आपका जो side fat है वो तो जाएगा ही लेकिन आपके जो shoulder जो backbone के इर्दगेर्द जो muscles हैं उनको बहुत जादा आराम मिलेगा तो दोस्तों अगर आपके backbone के तरफ जो muscles होती है उनमें अगर बहुत pain होता है क्योंकि आपका posture खराब है या फिर आपका काम इस तरीके से है या बहुत भारी समान उठाते हैं तो ये दो exercise आप बहुत अच्छे से रूर्जाना कर सकते हैं क्योंकि इससे आपको definitely बहुत फायदा होने वाला है तो इस वीडियो को देखें exercise करके देखें और मुझे comment section में बताएं कि आपको इससे फर्क मिलाया नहीं और साथ ही nbt live क subscribe करना बेल आइकन दबाना ना भूलें